तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ हरी भरी सब्जियों से भरपूर बहुत ही टेस्टी वेजिटेबल रोल की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे बनाना ही बहुत आसान है। तो चलिए बिना देर किए हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक प्याज ले लिए हैं और आधा हमने यहाँ पर बीटरूट लिया हुआ है, एक शिमला मिर्च और एक गाजर ले लिए हैं। यहाँ पर आप बीन्स भी ले सकते हैं और साथ ही में हम यहाँ पर हरा धनिया ले लिए हैं। अब ये सारे सब्जियों को हम बारीक कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे चॉपर में डालकर चॉप भी कर सकते हैं। तो लीजिए सारे सब्जियों को हमने इस तरह से चॉप कर लिया है। अब साथ ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो से तीन चम्मच हरा मटर और यहाँ पर हमने तीन आलू को बॉयल करके अच्छे से मैश कर लिया है। तो आलू को बॉयल करते टाइम हमने इसे दिखाया नहीं है क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। अब साथ ही में मैं यहाँ पर ले रही हूँ आठ से नौ लहसुन के लिए एक इंच अदरक के टुकड़े और चार हरी मिर्च। अब आप चाहे तो इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं या बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं या फिर इसे आप कूट के भी ले सकते हैं। तो जिस तरह से आपको आसानी हो उस तरह से आप इसे कट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक क्रशर ले रही हूँ और ये सारे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को डाल देंगे और इसे हम कूट लेंगे। तो लीजिए इस तरह से इसे हमने कूट लिया है। तो चलिए अभी हम क्या करेंगे ना, इसे हम साइड रख देंगे। अब चलते हैं गैस के पास। तो गैस के ऊपर हमने इस तरह से कढ़ाई रखा है, इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच तेल। अब तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तो इसमें हम सबसे पहले डालेंगे ये बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को ना हम हल्का सा सौटे कर लेंगे। तो ध्यान रहे कि यहाँ पर सब्जियों को पकाना नहीं है, बस इसे हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। तो देखिए प्याज को कुछ सेकंड फ्राई करने के बाद ये हल्का सा सौटे हो गया है। तो चलिए अब इसमें ये कुटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का ये पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए इसमें फ्राई कर लेंगे। और ध्यान रहे कि गैस का फ्लेम अभी भी हमने हाई रखा है। तो लीजिए इसे भी हमने कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लिया है। तो अब इसमें ये बारीक कटी हुई गाजर और ये शिमला मिर्च डाल देंगे और साथ ही में ये हरा मटर ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पर फ्रोजन मटर ले रही हूँ, आप चाहे तो फ्रेश ताज़ा मटर भी ले सकते हैं। अब इसे भी हमें हल्का सा सौटे कर लेना है। बस आपको ध्यान देना है सब्जी को हमें यहाँ पर पकाना नहीं है, सब्जियाँ का क्रंच बने रहे, बस इसे हमें तेज आंच पे ही कुछ सेकंड के लिए फ्राई करना है। तो लीजिए इसे भी हमने हल्का सा फ्राई कर ली है। तो चलिए अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे। वैसे इसमें ज़्यादा मसाला जाता नहीं है। तो इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे कसूरी मेथी और एक छोटा चम्मच इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर या फिर चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। साथ ही में इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच मिक्सर। आप इसके जगह पिज्जा मिक्स या फिर ओरिगेनो भी डाल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें हम चाट मसाला पाउडर डाल देंगे और टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब ये सारे मसालों को इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमें मसालों को फ्राई नहीं करना है, बस इसे सब्जियों के साथ अच्छे से मिला लेना है। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद अब लास्ट में ये बीट रूट और हरा धनिया डाल देंगे। तो बीट रूट को हमें लास्ट में ही ऐड करना है क्योंकि इसे स्टार्टिंग में डाल देंगे ना तो ये अपना कलर छोड़ देगा। साथ ही में इसमें हम बॉयल एंड मैश किए हुए आलू ऐड कर देंगे। अब हम क्या करेंगे ना, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सारे सब्जियों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस वेजिटेबल रोल को बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही जल्दी बन जाती हैं और साथ में ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो यहाँ पर देखिए सारे चीज़ों को हमने इस पर अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसे एक बाउल में निकाल लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो सके। तो इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार पीसी हुई ब्रेड। तो हमने यहाँ पर चार ताज़ी ब्रेड को पीस के ले लिया है। आप चाहे तो इसमें ब्रेड क्रम या फिर कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। इससे ना इसमें एक अच्छा सा बाइंडिंग आएगी और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। और इसे भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। तो ये हाथ से ही अच्छे से मिक्स होगा, इसे हम हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों को हमने इसमें अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और जितना बड़ा हमें रोल बनाना है उतना इसमें से हम पोषण लेंगे और इसे इस तरह से हाथों पर रखते हुए थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। अब क्योंकि बच्चों को ना चीज़ ज़्यादा पसंद होती है तो यहाँ पर हम स्लाइस चीज़ को इस तरह से लंबाई में कट कर लिए हैं। अब इसका अंदर ये चीज़ को फिल कर देंगे इस तरह से फोल्ड करते हुए। आप इसकी जगह क्यूब चीज़ भी ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से कवर करते हुए इसे हम इस तरह से रोल का शेप दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने एक रोल बना लिए हैं। तो इसी तरह से बाकी का भी रोल बना के तैयार कर लेंगे। अगर आप इसमें चीज़ फिल नहीं करना चाहते हैं तो आप बिना चीज़ का भी बना सकते हैं, या फिर जब आप ये मिक्स बनाइएगा ना तो इसमें भी आप चीज़ को ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो जिस तरह से आपको पसंद हो उस तरह से आप इसे बना सकते हैं। और मैं यहाँ पर इसे रोल का शेप दे रही हूँ, आप चाहे तो इसे बॉल्स का भी शेप दे सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से हम बाकी का भी रोल बना के तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए इस तरह से हमने यहाँ पर सारे रोल बना लिए हैं। तो अब इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड रख देंगे, एक छोटा सा काम और कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम एक बाउल में तीन चम्मच मैदा ले लिए हैं, आप इसके जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और पानी डाल के इसका हम घोल तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसका हमें बैटर तैयार कर लेनी है। अब यहाँ पर हम कॉर्नफ्लेक्स ले लिए हैं, इसे हम इस तरह से हाथों से क्रश कर लेंगे। इस तरह से बहुत ही आसानी से क्रश हो जाता है। आप इसके जगह ब्रेड क्रम भी ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने इसे अच्छे से क्रश कर ली है। अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से एक रोल लेंगे और पहले हम मैदे वाला बैटर में डिप करेंगे और इसे अच्छे से डिप करने के बाद इसे हम कॉर्नफ्लेक्स में अच्छे से कोट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने एक रोल तैयार कर ली है। तो इसी तरह से बाकी सारे रोल को हम तैयार कर लेंगे। बस आपको पहले मैदे वाला बैटर में डिप करना है, उसके बाद इसे आपको कॉर्नफ्लेक्स में अच्छे से कोट कर लेना है। तो लीजिए इस तरह से हमने यहाँ पर सारे रोल को तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो इस vegetable रोल को फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर पहले ही तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल यहाँ पर मीडियम गर्म होना चाहिए। तो चलिए तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें इस तरह से एक एक रोल डालेंगे। तो जितना कढ़ाई में स्पेस है उतना ही इसमें हम रोल डाल देंगे। और ये जब रोल एक साइड से फ्राई हो जाएगा ना, तब इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे और दोनों साइड चेंज करते हुए रोल को अच्छे क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर इसे हमें पकाना नहीं है क्योंकि सारी सब्जियाँ पहले से पकी हुई हैं। बस ऊपर से ये जब अच्छे से क्रिस्प फ्राई हो जाएगा ना, तब इसे हमें निकाल लेना है। तो इसे फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये तीन से चार मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर चेंज होते जा रहा है। और यहाँ पर देखिए इसका पूरी तरह से कलर चेंज हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऊपर से अच्छे से क्रिस्प फ्राई भी हो गया है। तो चलिए अब इससे ज़्यादा इसे हमें फ्राई नहीं करना है, अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी का भी रोल फ्राई करके तैयार कर लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं अब इसे देख के रोल कितनी टेम्पटिंग लग रही है और यकीन मानिए खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो इस vegetable रोल को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। ये veg roll बाहर के समोसा कचौरी से कहीं ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी भी है। मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ, ये देखिए कितनी क्रिस्प बनी है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। बाहर से एकदम क्रिस्प है और अंदर से एकदम चीजी और सॉफ्ट है। तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.